बोपाल की सेंट्रोल जेल से फरार हुए सभी आठो कैदियों को ठेर कर दिया गया है रहा है कि रविवार रात फरार होने से पहले रात करीब दो बजे डूटी परतानाद गार्ड रमा शंकर की कैदियों ने हत्या की थी जबकि एक और गार्ड के खायल होने की भी खबर है हत्या के लिए कैदियों ने किसी धारदार हतियार का इस्तेमाल किया और फिर चादर के सहारे जेल की दिवार फांत कर फरार हो गए बताया जा रहा है कि कैदियों ने फरार होने के लिए दिवाली की राद ही इसलिए चुनी थी क्योंकि पटागों के शोर में वे अपना काम कर सके कैदियों के फरार हुने के बाद जेल सुपरिटेंडंड और तीन सुरक्षा गाडों को निलंबित कर दिया गया है इस खटना के बाद ग्रह मंत्राले ने राजजसरकार से रिपोर्ट मांगी है साथी शिवराज सिंग चोहान ने आपात बैठक भी बुलाई थी इस घटना को लापरवाही बताते हुए शिवराज सिंग चोहान ने इसे राज्ट्रों के बराबर का अपराद बताया था से फरार हुए सभी कैदियों को ठेर कर दिया गया है लेकिन अब इस एंकाउंटर पर सवाल खड़े हो गए हैं विपक्ष सवाल खड़े कर रहा है कॉंग्रेस नेता दिग विजय स्तिंग ने पूछा है कि आतंकी जेल से भागे हैं या किसी योजना के तहत भगाए गए हैं जांच का विशे हैं देखते रहें ये टीपी लाइव